Namaskar dosto, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम है विक्रम, आप देख रहे हैं VK math यूट्यूब चैनल। तो आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, Indian army जीडी की मैथमेटिक्स के लिए Simple Interest साधारण ब्याज का पार्ट टू है, जिसमें हम दोस्तों इसके क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट ट्रिक समझने वाले हैं। इससे पहले के वीडियो में दोस्तों इसके पार्ट फर्स्ट में हमने साधारण ब्याज का बेसिक कॉन्सेप्ट बताया है, वहां पर हमने इसके फॉर्मूला भी बताए हैं। तो अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हम इसकी ट्रिक समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो ट्रिक नंबर वन है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई राशि साधारण ब्याज की दर से टी वर्षों में एन गुनी हो जाती है तो दर ज्ञात करना। तो यहाँ पर दोस्तों जब इस प्रकार से क्वेश्चन हमें दिया जाता है कि इतने वर्षों में राशि इतनी गुनी हो जाती इसी दर से, तो वह दर जब ज्ञात करना हो तो उसके लिए ट्रिक क्या है। यहाँ पर दर ज्ञात करने के लिए एन माइनस वन हमें करना है, बटे में टी गुणा सौ प्रतिशत। यहाँ पर देखिए एन क्या है कि जितनी राशि गुनी होती है, जैसे एन गुनी है तो ये दोस्तों एन का मान हो जाएगा और समय जो हमें दिया जाएगा टी वर्षों में, ठीक है। तो ये पहली ट्रिक है। चलिए इस ट्रिक के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और इसे अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई राशि 20 वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, साधारण ब्याज की दर ज्ञात करें। तो इस प्रकार से हमें क्वेश्चन दिया जाएगा और इस ट्रिक से देखिए किस प्रकार से दर हम ज्ञात करेंगे। यहाँ पर दोस्तों n माइनस वन हमें करना है, तो n क्या है, जितनी गुनी राशि होती है, यानी कि तीन गुनी है यहाँ पर, तो n का मान यहाँ पर हम तीन रखेंगे, माइनस एक हो जाएगा, बटे में यहाँ पर समय आएगा जो हमें दिया गया बीस वर्ष, तो यहाँ पर हम बीस रखेंगे, गुणा में हो जाएगा सौ, ठीक है। अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं, तो तीन में से हम एक घटाएंगे दो बचेगा, बटे में बीस आएगा, गुणा हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दो का भाग बीस में हम लगाएंगे दस बार जाएगा, एक शून्य से एक शून्य को कटा देंगे, यहाँ पर केवल दस रहेगा, तो दस प्रतिशत यहाँ पर क्या हो जाएगी, दर हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से दर आप ज्ञात कर सकते हैं जब इस प्रकार से क्वेश्चन हमें पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो ट्रिक नंबर टू है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई राशि साधारण ब्याज पर आर प्रतिशत की दर से एन गुनी हो जाती है तो समय ज्ञात करना। तो इस प्रकार से क्वेश्चन हमें दिया जाएगा, तो उसके लिए दोस्तों समय की ट्रिक क्या है, यहाँ पर ब्रैकेट में है एन माइनस वन, बटे में है आर और गुणा है सौ वर्ष, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस ट्रिक में मान लगाएंगे जो भी हमें दिया गया है और क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो चलिए इस ट्रिक के लिए भी हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और इस ट्रिक को अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई राशि साधारण ब्याज पर 10 प्रतिशत की वार्षिक दर से कितने वर्षों में दुगुनी हो जाएगी। तो इसके लिए देखिए समय के लिए ट्रिक क्या है, समय ज्ञात करना है। तो यहाँ पर दोस्तों n माइनस वन हमें करना है। एन यहाँ पर क्या है, कितनी गुनी होती है, तो दुगुनी होती है, तो यहाँ पर एन का मान हम दो रखेंगे, माइनस एक हो जाएगा, बटे में यहाँ पर आएगा दोस्तों आर, यानी कि दर कितनी है, दस प्रतिशत की दर है, तो यहाँ पर हम दस रखेंगे, गुणा यहाँ पर सौ वर्ष हम करेंगे, ठीक है। इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए दो में से एक घटाएंगे एक बचेगा, बटे में दस आएगा, गुणा हो जाएगा सौ।
तो एक शून्य से एक शून्य को कटा देंगे, केवल दस बचेगा, तो यहाँ पर आएगा दस वर्ष, ठीक है। तो दस वर्ष में वह राशि दुगुनी हो जाएगी। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगली ट्रिक है वो कुछ इस प्रकार से है। यदि कोई धन टी वन वर्षों में एन वन गुना हो जाता है तो एन टू गुना होने में लगा समय ज्ञात करना। तो इस प्रकार से जब क्वेश्चन हमें दिया जाता है तो वहां पर दोस्तों हमें टी टू समय ज्ञात करना होता है, या यहाँ पर टी वन समय भी पूछा जा सकता है। तो देखिए टी टू समय ज्ञात करना है तो उसके लिए ट्रिक क्या है, एन टू माइनस वन बटे एन वन माइनस वन और गुणा टी वन। अब यहाँ पर देखिए एन टू एन वन क्या है, जो यहाँ पर टी वन वर्षों में होता है वह एन वन गुना हो जाएगा और यहाँ पर जो टी टू समय में होगा वो एन टू गुना हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम मान लगाएंगे और एक समय हमें दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों ब्रैकेट आप साथ में लगा सकते हैं इसके। तो चलिए अब इस ट्रिक के लिए भी हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और इस ट्रिक को अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई धनराशि पांच वर्षों में समय की दुगुनी हो जाती है, यह राशि कितने वर्षों में समय की छह गुनी हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए T one N two N one हमें क्या रखना है, टी वन है जो पहले समय हमें दिया गया है पांच वर्ष है और समय की दुगुनी हो जाती है, तो ये किसका मान है, एन वन का, ठीक है। देखिए यहाँ पर टी वन के साथ में एन वन हमें दिया जाएगा और यहाँ पर यह राशि कितने वर्षों में समय की छह गुनी हो जाएगी, तो ये मान होगा दोस्तों एन टू का और यहाँ पर जो हमें समय ज्ञात होगा वह मान होगा टी टू का, ठीक है। तो चलिए इस ट्रिक में हम मान लगा देते हैं। तो समय ज्ञात करना है, टी टू समय में यहाँ पर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए हमें क्या करना होगा, एन टू का हम मान रखते हैं, तो एन टू का मान है यहाँ पर छह, तो छह माइनस एक हो जाएगा, बटे में एन वन का मान है देखिए दुगुनी हो जाती है, ठीक है, तो दो मान हो जाएगा माइनस एक, और यहाँ पर हम इसे ब्रैकेट में लिखेंगे, गुणा यहाँ पर हम टाइम लिखेंगे, तो टाइम है पांच वर्ष, तो यहाँ पर हम पांच लिखेंगे। आगे इसे सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए छह में से एक घटाएंगे पांच बचेगा, दो में से एक घटाएंगे एक बचेगा, गुणा यहाँ पर पांच हो जाएगा, तो पांच का पांच से गुणा कितना हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस वर्ष यहाँ पर समय आएगा टी टू, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन इस ट्रिक से आप सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगली ट्रिक है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई धन एक निश्चित साधारण ब्याज की दर से टी वन वर्षों के लिए दिया गया है, यदि वर्ष टी टू कर दिया जाए तो ब्याज का अंतर एक्स रुपये हो जाता है, तो मूलधन ज्ञात करना। इस प्रकार से जब हमें क्वेश्चन दिया जाएगा और वहां पर मूलधन जब ज्ञात करना हो तो मूलधन के लिए दोस्तों ट्रिक है, यहाँ पर अक्स गुणा सौ में करना है, यानी कि जो ब्याज का अंतर हमें दिया जाएगा उसका गुणा सौ से कराना है, बटे में T two minus T one गुणा एक बटे आर यानी कि एक बटे दर। या इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि मूलधन बराबर ब्याज का अंतर बटे समय का अंतर गुणा सौ बटे दर, ये एक ही फॉर्मूला है। जैसे यहाँ पर देखिए अक्स ब्याज का अंतर है तो ब्याज का अंतर बटे देखिए T two minus T one यानी कि समय का अंतर किया गया है, गुणा एक बटे आर है और इसके साथ में सौ है, तो यहाँ पर सौ पहले लिखा है, बटे में दर लिखा है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये ट्रिक है। चलिए अब इस ट्रिक के लिए भी एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और इसे अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों एवं पांच वर्षों में साधारण ब्याज का अंतर अस्सी रुपए है, तो मूलधन क्या होगा। यहाँ पर देखिए मूलधन हमें ज्ञात करना है और ट्रिक हमें पता है कि यहाँ पर हमें क्या करना है, ब्याज का अंतर ऊपर रखना है। तो ब्याज का अंतर है अस्सी रुपए बटे समय का अंतर हम कर देते हैं, तो पांच वर्ष और तीन वर्ष का अंतर हम कर देंगे, पांच में से तीन हम घटा देंगे, गुणा यहाँ पर सौ लिखना है और बटे में यहाँ पर दर, तो दर हमें दी गई है पांच प्रतिशत, ठीक है। इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए अस्सी ऊपर आएगा, पांच में से तीन घटाएंगे दो बचेगा, गुणा यहाँ पर सौ हो जाएगा और बटे में पांच हो जाएगा। इसे अब हम सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए दो से हम सौ को कटा देते हैं पचास बार और पांच से पचास कट जाएगा दस बार, तो अस्सी का गुणा दस से हम कराएंगे तो ये हो जाएंगे आठ सौ, तो आठ सौ रुपये यहाँ पर मूलधन होगा। तो इस प्रकार से जब क्वेश्चन दिया जाता है और मूलधन पूछा जाता है तो इस ट्रिक से आप क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलता हूं आपसे इसी की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।